दोस्तों राम राम कैसे हो आप सब सोचा थोड़ा सवतियाथी स्टाइल में बोला जाए क्योंकि मैं गाओं में आती हुँ भैई और गाओं में सब ही को राम राम बोलती हो आशा करते हुआ आपको पसंद आया होगा पसंद आया ना तो है गाइस वेल्गमें टो माई चैनल और मेरे चैनल का नाम है नाम तो आपने सुनाई होगा वर्षण ब्यूटी के है तो दोस्तों आज मैं आप ही की रिक्वेस्ट पर दुबारा से हिना हेर पैक की वीडियो लेकर आई हूँ और थैंक इस सो मच फ्रेंड्स तैंक इस सो म हिना आपके बालों को कैसे फाइदा पहुचाती है तो चली देख लेते हैं दोस्तों और आगे बढ़ने से पहले आप मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कर लीजी और साथ पुछ बेल बट नहीं से प्रेस कर दीजेगा ताकि आपसे मेरी कोई भी न्यू वीडियो मिसना हो तो आपकी हेर ब्रोथ को भी इंक्रीज करता है और साथी साथ आपकी हेर फॉल प्रॉब्लम को भी एक कम करेगा तो चलिए फ्रेंट्स देख लेते हैं कि हमें इस हिना एयर पैक को कैसे तैयार करना है सबसे पहले मैं आपको यहां पर बताना चाती हूँ कि हिना की कोणिंग ल इसे मैंने साथ कर लिया अच्छे से तो चलिए तो यह देखिए फ्रेंट्स मैंने हिना की कोणिटी अपने गोडिंग ले ली है अब मैं इसमें एड़ करूंगी दो बड़े चमच मुलतानी मिट्टी जी हां आज के हिना हेर पैक की खास बात यह है कि मैं इसमें एड़ यह आप देख सकते हो तो यह मैं बड़े चमच ले लूँगी इसके तो यह देखिए तो यह देखिए फ्रेंट्स मैंने एक चो मच और इसमें मुलतानी मिट्टी एड़ कर दी है अब मैं से अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैंने सबसे पहले लिया है एक पैन में पानी तो यह लेम आपने 2 कब पानी के लिए हैं आपने उतना ही पानी लेना है जिसमिंकी आपका महंधी पाउडर अच्छे से मिक्स हो जाए तो यह देखिए वेरे इसमें ये पानी ले लिया है और मैं इसमें ठोड़ा सा पानी और अड़ करूँगी तो यह देखिए नekस्ट 1 कर बैंको एक ओर कपने डालगी हम एक में तैकि पाने कमना रहे इतना मेरे पानी में उबालाता है तो मैं इसे अच्छे से mix कर लूगी और झालता है तो अब जोकीं पाने का नहीं जरी और पानी डालकर आपने तयार करना है और गाईद इस हिना पैक की ये खास बात है कि आपको बहुत जादा देर था किसे घोल कर रखने की जुरुत नहीं है 2-3 गंटे के लिए आप इसे सिर्फ आदे गंटे के लिए थोड़ा सा रैस दे दीजे उसके बाद आप इसे अपने बालों में अपलाई कर सकते है क्योंकि अभी थोड़ा गरम भी है पानी तो गोल ये गरम होगा इसका तो आप सिर्फ इस यादे घंटे के लिए घरस दे दीजे और इसके बाद आप इसे अपने बालों में अपलाई कर लीजे और इसके बाद नेक्स दे आप शैपू कर सकते हो गाईस और आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि मेरा ये महंदी का गोल तैयार हो चुका है और अभी आपको इसमें से भाब भी नजर आ रही है निकलती ही अभी ये बहुत गर्म है तो मैं अभी इसे आदे घंड़ तक ऐसे रखा रहने दूँगी उसके बाद मैं इसे अपने वालों में एपलाई करूँगी और दोस्तों इस हीना हेर पैक का ये फायदा है कि अगर आपके बहुत ज़्यादा तेलिये बाल है यानि कि आपके बालों में बहुत जल्दी ओयल आ जाता है तो आपके बालों के लिए ये हीना हेर पैक बहुत ही बेस्ट है आप इस हेर पैक को बेजी ज़गों कर लगा सकती है कोई भी इसका side effect नहीं है कोई नुकसान नहीं है और आपने इसे लगाना है हफते में एक बार अगर आपके पास जादा राई में तो हफते में दो बार भी लगा सकती है अधर वाइस आप हफते में एक बार तो जुरूर लगाईएगा इस पैक को बहुत effective है ये हीना हेर पैक और बहुत अच्छे से काम करता है अपके बालों को और सबसे च्छी बात कि अपके बालों को soft, smooth और shiny भी बनाता है तो मैं आज इस हेर पैक को अपने बालों में apply करकर आपको दिखा देती हूँ कि कि कितना अच्छा result आया है इसका तो चलिए देख लेते हैं आप सचेंगे कि मैं पहले ही result की बात क्यों कर रही हूँ इसक्यों कि मुझे पता है हीना का हम कोई भी अगर hair pack लगाते है अपने बालों में तो बहुत ही अच्छा ही की color भी देती है और इसमें मैंने कोई भी चाय पती का पानी या कोफी का पानी या दही वगारा कुछ भी अड़ नहीं किया है आपने इसमें सिर्फ दो ही चीज़े अड़ करनी है सिर्फ महदी और मुलतानी मिट्टी का दो चमच पाउडर जो आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छी है आपके बालों को सिल्की बनाएगी बहुत अच्छी एक शाइन भी देख जाएगी आपके बालों में तो चली friends, अब मैं इस hair pack को अपने बालों में आपको apply करकर दिखाती हूँ तो यह देखे friends, आदा गंटा हो चुका है और आप देख सकते हूँ इसका color जो है natural green color है जो यानि की हीना का color होता है वो ही green color है जैसा कि आप देख सकते हूँ और मैंने इसी भरतन में ही इसे गोला था और जाएग देर के लिए मैंने इसे नहीं रखा है सिर्फ आदे गंटा हो चुका है इसे बैटर को मतलब धोल को तयार किये हुए तो चलिए मैं इसे अपने बालों में apply कर लेती हूँ और हाँ मैंने अपने बालों में चीसी comb कर ली है और हमेशा की तरह गाईसा अपने center से ही थोड़े से बाल लेने है, थोड़े-थोडे section बालों का लेना है और इस तरीके से आप अपने बालों को बन बना लिजे आप चाहें तो इसमें किसी की हल्प भी ले सकते हो या फिर आप ब्रश के हल्प से लगा सकते हो या फिर आप गलव्स पहन सकते हो मेरे पास इसमें गलव्स नहीं है और मैं हाथों के हल्प से अच्छे से लगा पाती हूँ तो मैं यहां पर यह अपने हाटों से लगा रही हूँ और पहले गाईज मैं पीछे के बालों को थोड़ा लेकर अपने बालों में हंदी लगा रही हूँ और बन बना रही हूँ जैसे कि आप देखी रही हो इसे बन बहुत अच्छा बनता है आपका और बहुत इजी बनता है बहुत इसली मतलब बना लेते हो और आपने बोला था कि मैं क्लचर भी लगा हूँ बालों में वैसे तो अगर आप बन अच्छे से बना लाते हैं तो आपको क्लचर की जरूरत नहीं पढ़ती है पर आपने तो मैं आपको Kletcher लगा तर भी जरूर मता दूंगी तो Kletcher की help से भी आपने बालों को सिक्यूर कर सकती हो अपने बन को ते देखे मैने पीछे के बालों में तो लगा लिए है अब मैं आगए के बालों में लगाूंगी मेहनी आपको जैसे भी आती हो आप लगा सकते हो friends कोई जुरू नहीं है जैसे मैं लगा रही हूँ आप भी लगाएं क्योंकि आपको अगर अच्छा लगता है मेरे वाला तरीका यह तो आप इस तरीके से भी लगा सकते हो बहुत एजी रहता है इस से लगाना और बैंगी थोड़े से बाल पीछी की तरफ कर लेती हूं, नहीं तो बन अच्छे से नहीं बनेगा स्कल्प में अच्छे से लगा लिए जी महंदी को क्योंकि अगर आपके स्कल्प ओईली है तो आप स्कल्प में अच्छे से लगाईएगा और नीचे के बालों में अच्छे से लगा लिजएगा, इससे आपके दो मुही बालों की प्रॉब्लम भी नहीं होगी तो यह देखिए मैं अच्छे से ही नहीं अप्लाई कर लिए है और हम में लगाऊंगे अपने बालों में क्लचर अगर आपके चोटे बाले हैं तो आपको हो सकता है क्लचर की जूरत पड़े तो आप क्लचर से भी अपने बंगों सी क्योर कर सकती हैं तो यह देखिए मैंने लगा लिया ही ना तो यह देखिए फ्रेंट्स में ले आई हूँ और अब में लगा लूँ कि इपने बालों में अभी तो लग नहीं रहा है यह बालों में वैसे अच्छा से क्यूकि मैंने बंगोट ही सिक्योर बनाया है तो कुछ इस तरिके से लगाया है और अगर आपको लगता है कि अका बंग बन जो है वो लुज आ तो आपको जच Dazu लगा सकते हो गाई मेरे अपन्य बण जो है वो टायट बनाया और आपने बालों में तो आप कम से कम भी 15-20 दिन पहले को लगाना चोड़ दीजे तब आपने बालों में अप्लाइ की जए तो आपके स्किन में को रियक्शन हो जाए किसी तरह कर आपको सूप ना करें ये भी हो सकता है और आपको हेर फॉल की प्रॉब्लम भी हो सकती है तो क्योंकि ये हैर पैक खास तोर से उन बालों के लिए है अगर आप कलर वगार यूज नहीं करते हैं या आपके बहुत जादा तेलिये बाल है यानि कि ओईली है तो आप इस हीना है को इसली अपलाई कर सकते हो लेकिन द्यान रहे कि आपने किसी भी तरह का कुछ भी अपने आपको इस एक बालों के कहाने कि खास बात है और यहीं आपने मुझे बॉलगा लिए है जैसे कि आपने बोला थे में फ्लेक्टर लगाऊं और एक चीज जहांना चाहती हूं में इस महंदी को से गंटे तक लिगा कर रखोंगी तक कि जो भी अच्छ एच्छ तवह हों मेरे को फिट से अप्लाई कर लेती हूँ और गाईज जो आपको बैग्राउंड में नुएस आ रही है तो प्लीज इग्नूर कीजेगा क्योंकि यहीं के बालों में कम लग रही है तो इसलिए में यहां पर लगा रही हूँ आप चाहें तो कोई भी कैप वगएरा भी पहन सकते हूँ तो यह देखें मैंने लगा ली है और बस हम मैं इसे एक घंटे बाद वाश कर लोगी और फिर इसके बाद आपको मैं फाइनल रिजर दिखाती हूँ तो यह देखें फ्रेंड्स मेरी महंदी जो है वो सूख चुकी है और अब अपने बालों को वाश करने के लिए जा रही हूँ तो चलिए देख ले देखें यह देखें सूख चुकी है अच्छे थे महंदी तो यह देखी फ्रेंट्स मैं नद के नीचे अपने बालों को वाश कर रही हूं मैं दिको निकालूंगी कि अपने बालों को वाश कर रही हूं कि अपने बालों को वाश कर रही हूं अपने बालों को रही हूं कि अपने बालों कर रही है झाल झाल अजे शेटरेटर यहाँ रेटर देटर झाल झाल वर झाल तो कि और करें दून अजाओ तो इते पितते हैं, अाय, नहुआ सादों के लिए कर दो दोगते हैं, इते हैं, एक उिर एक कर दो में यहूगते हैं? तो यहां पर फ्रेंट्स में अपने बालो को वोच भी कर लिया था और घाबी लिया अपने बालो को ट्राय कर लिया है तो यह देखिये का इस कितना अच्छा रिज़ अलटा है कितने ची चमक आया बालो में और बहुत ही सिल्की स्मूध और शायनी लग रहे है बाल जैसा कि आप भी देख सकते हों यह देखिए हैं अगर आपको पसंद आया होगा मेरा आज का यहीना हेयर पैक और अगर आपको मेरा यहीना हेयर पैक अच्छा लगाओ आपको मेरी आज के वीडियो कैसे लगी और फ्रेंड्स आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फेस्बूक इंस्टाग्राम और टिक टोक पर और मैं मिलती हैं आपसे और भी अमेजिंग सी वीडियो के साथ तब तके लिए बाई टेक के लिए लब यू वाल अच्छा अच्छा आपसे लगाओ